यूपी में 9 सीटों पर होने वाले उप्चुनाव को लेकर पोस्टर वार और तीज होता जा रहा है मुख्यमंत्री योगी आधितरहाथ के बयान बटेंगे तो कटेंगे से शुरू हुई बयान बाजी का दोर अब कहां पहुचा है? पहुचा है बारारसी मुख यहां काशी हिंदू विश्विद्याला के छात्र ने हिंदू जाती में बटेंगे तो बंगला देश जैसा कटेंगे यह स्लोगन लिख करके पोस्टर लगाया है अब इस नारे से बियाच्चु के गेट पर जो यह पोस्टर है आप भी देख सकते हैं फैसला आपका जिस तरीके से लिखा गया है यह एक और कड़ी जुड़ती हुए जहां पोस्टर वार में उत्रप्रदेश में सियासत काफी करने है मैं काशी इंदू विश्विद्याले के सिंग दोआर पर पोस्टर लगाने का कार्य किया और उस पोस्टर के माध्यम से मैं यह संदेश देना चाहता हूं कि आप सभी लोग एवजूट हो कर रहें जाती पाती में मत बटें सुवे के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी जी देश कर यह सश्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के हाथों को मजबूत करें और भारत को एक हिंदू राष् है राजनातिक दल और नेताओं का जोश उतना ही हाई होता है भारतिय राजनीती में नारे और खासकर चुनावी नारे खूब सुर्खियां बटोरते हैं एक ऐसा ही स्लोगन इन दिनों सुर्खियों में करीब दो महीने पहले उत्तर प्रदेश की सियम योगी आदेतनात ने आगरा में बटेंगे तो कटेंगे ये नारा दिया लेकिन अब लड़ाई नारे से आगे पोस्टर तक पहुँच गई है लखनव में समाजवादी पार्टी के तफ्तर पर लगे एक पोस्टर ने कैसे देश के सबसे बड़े सियासी सुबे की राजनीती को करमा दिया है दे यह यूपी का सियासी पारा एक रहेगा तो सेफ रहेगा तो जहरी उगला इन लोगों का काम है पीडिये जुड़ेगा और जीतेगा और वो शुरुआत हो चुकी है बटेंगे, कटेंगे, पीटेंगे, चुडेंगे, जीतेंगे और क्या यूपी में उप्चुनाओं है, पोस्टर नया दाओं है पोस्टर पर सियासी क्लेश, यूपी उप्चुनाओं विशेश पीजेपी कहती है बटेंगे तो कटेंगे समाजवादी पार्टी कहती है, जुडेंगे तो जीतेंगे मायवती कह रही है, बीएसपी से जुडेंगे तो आगे बढ़ेंगे बार हो रहा है, पलटवार हो रहा है यूपी की चुनावी राजनीती में इन दिनों यही हो रहा है जुबा से सियासी शब्द बान चल रहे हैं तो पोस्टरों के जर्ये सडक पर सियासी लडाई लड़ी जा रही है सवाल यह है कि नौ सीटों पर होने वाले उप्चुनाओं से पहले पोस्टर बॉर का मकसद क्या है करीब धाई महीने पहले कहे गए एक नारे ने देश के सबसे बड़े सियासी सूबे की चुनावी सियासत को गर्माविया है अगली रिपोर्ट में जरूर देजिए करीब करीब लगातार ऐसे पोस्टर लगाए जाते रहे हैं जहां पर वो बज क्रियेट करते जैसे 27 के सता धीश 27 के खेवन हाथ ना बटेंगे ना कटेंगे पीडिये के संग रहेंगे और लेकर जुड़ेंगे तो जीतेंगे ऐसे स्लोगन और यह चर्चा में पी रहते हैं हालाके इन नारों में कभी सीधे सीधे तोर पर बीजेपी या सीम योगी पर हमला होता नहीं दिखता था पहली बार समाजवादी पार्टी की ओर से भारती जनता पार्टी पर हमला वर रुख अपनाते हुए पोस्टर लगाए गया है बटेंगे तो कटेंगे का पोस्टर जुडेंगे तो जीतेंगे का पोस्टर 27 की सताथीश से लेकर मथाथीश तक का पोस्टर USP की चुनावी राजनिती में पोस्टरवाली पॉलिटिक्स का ये नया एपिसोड है जो लखनाव में समाजवादी पार्टी के दफ्तर के बाहर रिलीज हुआ है 27 के सत्ताधीश जो कि उनके जनम दिन पर एक नारा दिया गया था और उसके बाद नीचे लिखा गया है इस पोस्टर ने यूपी का सियासी पारा हाई कर दिया है पोस्टर पर लिखा है मठा भीश बांटेंगे और काटेंगे पीडिये चोड़ेगी और जीतेगी साफे की नारे के जरिये सीधिता और पार सीम योगी आदित दनात पर निशाना साथने की कोशिश की गई है पोस्टर पर 9 तरफ अखले श्यादव की बड़ी सी तस्वीर है 20 तरफ पोस्टर लगाने वाले अमित चौबे की तस्वीर है मुबाइल नमबर भी लिखा गया है पोस्टर क्यों लगाया अमित चौबे ने बताया प्रडेश की बाद करते हैं। लखनाउ में पोस्टर लगाने वाले चौबेजी हरयानर से MP तक पहुच गए। ये पहली बार नहीं है जब लखनाउ में समाजवादी पार्टी के दफ्तर पर पोस्टर लगे हैं। एक दिन पहले इसी दीवार पर न बटेंगे न कटेंगे पीटिये के संग रहेंगे और 27 का सत्ता धीश जैसे पोस्टर लगाए गए थे वैसे समाजवादी पार्टी के दफ्तर की दीवार देश के सबसे बड़े सियासी सूबे में छड़े पोस्टर मौर की तस्दिय खुद कर रही है रोज नए पोस्टर लगाने की बज़ा है समाजवादी पार्टी से ही सुनिये ये बाटेंगे, काटेंगे, ऐसा करेंगे, ये सब हिंसक नारे और इस तरह की मानसिक्ता कोई नहीं नहीं है भारती जंता पार्टी के ने, पहले भी हमने मानने मुख्यमंत्री को इस तरह की भाशा का प्रयोग करते हुए देखा है, तो हम उनको रोज याद दिलाते हैं, ये हैं कि सिर्फ पोश्टर लगाने से चुनावी नईया पार नहीं लगती है, समाजवाधी पाटी रोज नए नारे, नए होल्डिंग, नए बैनर के साथ मैदान में सामने आ रही है, कन्फ्यूज हो गई है, तै नहीं कर पा रही है कि नारा क्या रखे, लेकिन नारों और पो सभा सीटों के उपचनाव में सीम योगी आदे तनाद के नारे बटेंगे तो कटेंगे के असर की भी परक होगी, वजह ये है कि चुनावी संग्राम में बीजेपी को फ्रंट से लीड कर रहे, सीम योगी के नारे को जातिये गोलबंदी की काट के तार पर देखा जा रहा ह यूपी की जिन नौ सीटों पर जुना होने हैं, उनमें कई सीटों पर जात ये फैक्टर हावी है, मसलन पूलपुर, सीसामाव, कुंदर्की और मीरापुर सीट पर मुसलिम बोटर ननायक है, करहल, खैर, मजवा और कटहरी जैसी सीट पर OBC बोट एहम है बटेंगे तो कटेंगे कि स्लोगन को लेकर समाजवादी पार्टी यूही नहीं निशाना साथ रही है, इसके पीछे की राजनीती समझ ये पीएम मोदी की अगवाई में बीजेपी ने गयर यादव, OBC, गयर जाटव, दलिद और सवन जाती के वोटरों को जोड़ कर नया सामाजवादी करन बनाया था इसके दम पर बीजेपी लगातार चार चुनाओं जीत चुकी है, यानि 2014 और 2019 का लोगसभाचुनाओ और साल 2017 और 2022 का यूपी चुनाओ लेकिन 2024 में लोगसभाचुनाओं में समाजवादी पार्टी ने बीजेपी के सामाजिक सम्मिकरण को थ्वस्त कर दिया, OBC के वोटों का बटवारा हो गया बीजेपी की कोशिश नए नारे के बहाने इस बिखराव को रोकने की है, हरियाना में बीजेपी की ये कोशिश काम्याब भी रही थी हरियाना में सीम योगी ने 15 रेलिया की थी, इनमें से 9 सीटों पर बीजेपी को जीत हासिल हुई योगी आदितनात ने हरियाना में हिंदू वोट बैंक का धुर्वी करण रोकने के लिए बटेंगे तो कटेंगे का एजेंटा सेट किया जो लोगों के बीच काफी लोग प्रिय हुआ यही वजहा है कि बटेंगे तो कटेंगे स्लोगन के खलाफ समाजवादी पार्टी लगातार आक्रामक है लखनों में रोज लगते नए पोस्टर की वजहा भी यही मानी जा रही है इसे लेकर वीजेपी भी अखले श्यादाव पर निशाना साधने में पीछे नहीं है केशो प्रसाद मौर यह भले ही दावा कर रहे हो लेकिन यूपी में उपचनाओं बीजेपी के लिए बेहत एहम है वजह देश की जुनावी सियासत पर पैणी नज़र रखने वाले जानकारूं से समझ ये इन उपचनाओं से एक तो जनता का जो मिजाज है वो परखा जाएगा और ये भी देखा जाएगा कि क्या जो साख है बीजेपी की मुखमंत्री योगी आदेतनात की जनता पर पकड़ है उनका जो करिश्मा है वो अभी भी बरकडार है या फिर उसमें तबदिली हुई है अरीब पांच महिने पहले लोग सभचनाओं में बीजेपी को यूपी में बड़ी हार का सामना करना पड़ा था जिसे लेकर जबर्दस्त सियासी घमासान भी होता रहा ऐसे में 27 के लिए लिटमस टेस्ट माना जा रहा चुनाओं पीजेपी के लिए बेहत एहम है बीजेपी लगातार बटेंगे तो कटेंगे का नारा बलंद कर रही है तो दूसरी और समाजवादी पार्टी पीडिये यानि पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक राज़नीती के जर्ये जात ये पॉकेट्स को साथ कर लगातार इसकी कार्ट खोच रही है अब तो बात बिहार तक बहुत चुपी है बटेंगे तो कटेंगे कि स्रोगन पार्ट के जस्वी यादव क्या बोले सुनिये ये तो सुनने में नफरत भड़ा लगता है पूरी तरीके से ये सब नफरत प्हलाने की बात होती है इनके मूँ से कभी पढ़ाई की बात नहीं हो सकती कभी चिकित्सा की स्वास्त की बात नहीं हो सकती नौकरी बेरुजगारी की बात नहीं हो सकती महंगाई गरीबी की बात नहीं हो सकती इनके मूँ में तरह जहर है केवल जहरी उगलना इन लोगों का काम है तेजस्वी यादों ने बीजेपी पर हमला बोला तो जवाब देने में गिरिराज सिंग ने भी देर नहीं की जोगी जी जब कहते हैं कि बटोगे तो कटोगे तो अखलेश जादब और तेजस्वी जादब कहते हैं जूरोगे तो जीतोगे ये जीतने की लड़ाई में बंगाल में बंगाल के हिंदू अब बंगाल से प्लाइन कर रहे हैं इस पर क्यों नहीं डाहुल गांधी की जुबान खुल रही है बिहार में चुनाओ होने में अभी साल भर का वक्त है लेकिन यूपी में करीब डेड़ हफ़ते बाद 13 अमंबर को उप चुनाओ होने है जिसके लिए बीजेपी और समाजवादी पार्टी की सियासी लड़ाई जबानी जंग से पोस्टर वार तक पहुँच चुकी है अब हमला सीध हितार पर सीम योगी पर हो रहा है क्योंकि वो गुरक्षा पीट के पीठा धीशवर है समाजवादी पार्टी के इस नारे को अलप संख्यक वोट बैंक को एक जुट रखने और पीडिये पॉलिटिक्स को सियासी मैदान में बरकरा रखने के कोशिश के तौर पर भी देखा जा रहा है नतीजा क्या होता है 24 नमंबर को ही साफ होगा फिलहाल इतना साफ है कि चुनाओं तक यूपी में पोस्टर वार चारी रहेगा बटेंगे तो कटेंगे वाले बयान पर धेरेंद्र कृष्ण शास्त्री की भी प्रतिक्रिया सामने आई है उन्होंने हिंदूँ को एक रहने की नसीहत दी आपस में बटोगे तो निश्यत रूप से फुटकर फुटकर करके कटोगे एक हमारे पास जिंबाला आदमी आया हमने एक लकड़ी दी उसने तोड़ दी हमने दो लकड़ियां दी उसको तोड़ी मेनत पड़ी उसने तोड़ दी हमने दस लकड़ियों का गठा दिया उसकी नानी मर गई नहीं तोड़ पाया यही हम हिंदुओं का हाल है एक-एक रहोगे तूट जाओगे एक-दो रहोगे तो तूट जाओगे लेकिन एक साथ सभी हिंदु रहेंगे उनकी नानी आ जाएगी वो हिंदुओं को तोड़ नहीं पाएगे